तो दोस्तों, Aircraft carrier मॉडर्न जमाने के एक ऐसा हथियार है जो फ़िलहाल कुछ गिने चुने देशों के पास ही है। आकार में बहुत बड़ा जहाज़ होने के कारण जहाँ पे ये ऑपरेट करना काफ़ी अधिक खर्चीलू होता है तो वहीं पे टेक्नोलॉजी में क्रिटिकल होने के वजह से हर कोई देश इस तरीके के हथियार का डेवलपमेंट नहीं कर सकता। दोस्तों, Aircraft carrier इतना क्रिटिकल और इतना अधिक बजट का हथियार है कि दुनिया में कुछ गिने चुने देश ही ऐसे हथियारों का इस्तेमाल कर रहा है और वो भी काफ़ी लिमिटेड संख्या में। और एकमात्र दुनिया का अमेरिका ही ऐसा देश है जो अपने पास सुपर Aircraft carrier को रखा है। पर दोस्तों, Aircraft carrier चाहे जितना घातक हो, चाहे जितना बड़ा हथियार हो, इसे भी मात दिया जा सकता है। और आज के इस वीडियो में आप लोगों को पाँच ऐसे हथियारों के बारे में बताऊँगा जो Aircraft carrier जैसे खतरनाक हथियारों को भी मात दे सकता है। तो डिटेल में इस विषय में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। दोस्तों, मॉडर्न जमाने में फोर्स प्रोजेक्शन का एक सबसे बड़ा ज़रिया है Aircraft carrier, क्योंकि ये एक ऐसा जहाज़ होता है जो समुद्र के अंदर कहीं भी जा सकता है और वहाँ पे एक एयरबेस का गठन कर सकता है, जिस एयरबेस का इस्तेमाल करते हुए हवाई हमला भी किया जा सकता है और दुश्मन के क्षेत्र के अंदर घुस के दुश्मन को चुनौती भी दिया जा सकता है। फ़िलहाल Aircraft carrier को दुनिया में सबसे क्रिटिकल टेक्नोलॉजी के हथियार के रूप में भी देखा जाता है। इवन Aircraft carrier मिलिट्री जगत का सबसे ज़्यादा खर्चलू हथियार भी है। दोस्तों, मॉडर्न जमाने के Aircraft carrier को फ़िलहाल इतना घातक और इतना ताकतवर बनाया गया है कि लगभग लगभग ऐसे एयरक्राफ्ट कैरियरों को डुबाना इम्पॉसिबल है। पर फिर भी ये हंड्रेड परसेंट कहना सही नहीं होगा कि कोई Aircraft carrier कभी डूब नहीं सकता। दोस्तों, एयरक्राफ्ट कैरियरों के लिए सबसे पहला जो बड़ा खतरा है वो है submarine. द्वितीय विश्व युद्ध के समय सबमरीनों को Aircraft carrier किलर कहा जाता था और द्वितीय विश्व युद्ध के दरमियान सबमरीनों के द्वारा एयरक्राफ्ट कैरियरों के ऊपर कई बार हमले किया जा चुका है, लेकिन ऐसा कोई भी घटना रिकॉर्डेड नहीं है जिसमें एक submarine ने Aircraft carrier को डुबाया होगा। पर दोस्तों, अगर द्वितीय विश्व युद्ध के समय को ही देखा जाए तो पूरा का पूरा कैरियर स्ट्राइक ग्रुप के जो रिकॉनेसन और सर्च टीम होता था, उसका एकमात्र उद्देश्य ये होता था कि कैसे भी करके दुश्मन के submarine को Aircraft carrier के स्ट्राइक ग्रुप से दूर रखा जा सके। और दोस्तों, इसके कई सारे कारण हैं जिनमें पहला तो submarine एक ऐसा हथियार है जो पानी के नीचे छुपा रह सकता है और उसे आसानी से ढूंढना पॉसिबल नहीं है। दूसरी तरफ़ ऐसे submarine धीरे धीरे करके कैरियर स्ट्राइक ग्रुप के इतना अंदर तक दाखिल हो सकता है कि आसानी से एक टॉर्पेडो या एक से अधिक टॉर्पेडो का इस्तेमाल करके Aircraft carrier को ऐसे बुरी तरीके से डैमेज कर सकता है कि वो ऑपरेशनल ना रहे या फिर डुबा भी सकता है। फ़िलहाल अगर द्वितीय विश्व युद्ध से बाहर आके हम देखें तो अभी भी Aircraft carrier के लिए सबमरीनों को एक बहुत बड़ा खतरे के रूप में देखा जाता है। एग्ज़ाम्पल के रूप में कोल्ड वॉर के समय को ही देख ले, जब अमेरिका के द्वारा बड़े आकार के Aircraft carrier स्ट्राइक ग्रुप के बेड़ों का इस्तेमाल रशिया के खिलाफ किया जा रहा था, तब रशिया के द्वारा ऐसे कैरियरों को काउंटर करने के लिए सबमरीनों के ऊपर ही सबसे ज़्यादा भरोसा दिखाया गया। इवन इकहत्तर के लड़ाई में जब अमेरिका के द्वारा अपने सेवेंथ फ्लीट को पाकिस्तान की मदद के लिए बे ऑफ़ बंगाल में भेजने का इरादा बनाया गया, तब रशियन submarine ही था जो अमेरिका के एयरक्राफ्ट कैरियरों को डरा के इस क्षेत्र से बाहर रखा।
और अभी के समय के सबमरीनों को अगर देखा जाए तो ये पहले के मुकाबले में कई गुना घातक बन चुका है। एयर इंडिपेंडेंट प्रोपल्सन सिस्टम और स्टेल्थ टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके छोटे आकार के submarine भी लंबे समय तक पानी के नीचे रह भी सकता है और साथ में कैरियर के आसपास ऑपरेट करने के बावजूद अपने आप को बेहतरीन तरीके से छुपा सकता है। दूसरी तरफ़ ऐसे सबमरीनों में अब anti ship cruise missile, long range torpedo और हाई स्पीड टॉर्पेडो को भी लगाया गया है, जो एक ही बार में एक Aircraft carrier को तबाह कर सकेगा। कुल मिला के अगर Aircraft carrier के लिए फ़िलहाल कोई हथियार सबसे बड़ा खतरा है तो वो है दुश्मन के submarine. दोस्तों, submarine के बाद दूसरा जो बड़ा हथियार Aircraft कैरियरों को फ़िलहाल डरा रहा है वो है मॉडर्न जमाने के हाइपरसोनिक मिसाइल। दोस्तों, वैसे तो मिसाइलों के खतरा Aircraft कैरियरों के ऊपर लगा हुआ रहता है, लेकिन अगर Aircraft carrier के खर्चा और उसका महत्व को देखा जाए तो इसे प्रोटेक्ट करने के लिए कई सारे जहाज़ रहता है जो Aircraft कैरियरों के तरफ़ आने वाले ऐसे मिसाइलों को दूर से ही ध्वस्त कर सकता है। इवन Aircraft carrier का खुद का डिफेंस सिस्टम भी होता है जो ऐसे मिसाइलों से लड़ सके और इसे ही तोड़ने के लिए फ़िलहाल हाइपरसोनिक क्रूज मिसाइलों का डेवलपमेंट हुआ है। हाइपरसोनिक क्रूज मिसाइल मतलब एक ऐसा मिसाइल जो ध्वनि के रफ्तार से करीबन पांच गुना अधिक रफ्तार से ट्रैवल कर सके और ये हाईली मैन्यूवरेबल भी हो। मतलब Aircraft कैरियरों की तरफ़ दागे जाने के बाद अगर Aircraft carrier अपना पाथ बदलता है तो ये अपने आप को सटीक तरीके से Aircraft carrier के ऊपर दाग सके। दूसरी तरफ़ मैन्यूवर होने के वजह से और हाई स्पीड होने के वजह से नॉर्मल एयर डिफेंस सिस्टम ऐसे मिसाइलों को रोकने में असक्षम होता है। मतलब हाइपरसोनिक क्रूज मिसाइल अगर Aircraft कैरियरों के ऊपर दागा जाता है तो काफ़ी कम चांस होता है Aircraft कैरियरों को ऐसे मिसाइलों से बचा पाना। दूसरी तरफ़ ये जो हाइपरसोनिक मिसाइल है, आजकल उन मिसाइलों को क्रूजिंग क्षमता के साथ भी डेवलप किया जा रहा है ताकि ये मिसाइल समुद्र के सतह को लग के उड़ान भर सके। और ऐसे क्रूजिंग क्षमता होने के वजह से ये काफ़ी हद तक अपने आप को रेडार से भी बचाने में सक्षम होता है, जिस वजह से इसे देख पाना जितना मुश्किल है, रोक पाना भी लगभग उतना ही मुश्किल है। फ़िलहाल दोस्तों, अगर हाइपरसोनिक मिसाइलों के इतिहास को देखा जाए तो इसमें सबसे बड़ा सक्सेस रशिया को मिला है और रशिया के द्वारा जिन मिसाइलों का डेवलपमेंट किया गया है, वो खाली मार्क फाइव की रफ्तार से मतलब ध्वनि के पाँच गुना रफ्तार से ट्रैवल नहीं करता है, बल्कि अनुमानिक रूप में ये दस गुना या उससे भी अधिक रफ्तार से ट्रैवल कर सकता है। इवन रशिया की तरफ़ से ऐसे मिसाइलों के डेवलपमेंट का एक ही मकसद है और है अमेरिका के Aircraft carrier. दोस्तों, अमेरिका के पास ग्यारह ऑपरेशनल Aircraft carrier है, जबकि रशिया के पास सिर्फ़ एक ही Aircraft carrier है। ऐसे में रशिया को आवश्यकता है कि ऐसे Aircraft कैरियरों को रोकने का कैपेबिलिटी डेवलप किया जाए और इसके फलस्वरूप रशिया के द्वारा हाइपरसोनिक मिसाइलों का डेवलपमेंट किया गया है, जो एक तरीके से फ़िलहाल कैरियर किलर के नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों, Aircraft कैरियरों के खिलाफ तीसरा सबसे बड़ा हथियार है स्वाम ड्रोन और यहाँ पे स्वाम मतलब झुंड और ड्रोन मतलब अनमैन एरियल व्हीकल, मतलब पायलट रहित विमानों का एक झुंड, जो कि इस तरीके से एक Aircraft carrier स्ट्राइक ग्रुप के ऊपर बढ़ सकता है कि कैरियर ग्रुप के डिफेंस सिस्टम ही नाकाम पड़ जाए। इवन आजकल जिस तरीके के स्वाम ड्रोनों का डेवलपमेंट हो रहा है, वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जैसे सिस्टमों से भी लैस होता है और साथ में ओवरहेड को भी कैरी कर सकता है। मतलब ये एक कामाकाजी अटैक करके Aircraft carrier या फिर कैरियर के पूरा स्ट्राइक ग्रुप को भी तबाह करने का क्षमता रखता है। इवन इस तरीके के हथियारों के अंदर इलेक्ट्रॉनिक सप्रेशन सिस्टम या फिर ईएमपी जैसे हथियारों को भी इस्तेमाल किया जा सकता है, जो Aircraft carrier के पूरा का पूरा इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंटों को ही खराब या जैम कर सकता है और इस मौके का फ़ायदा उठा के अन्य हथियारों के द्वारा Aircraft carrier को ध्वस्त किया जा सके। फ़िलहाल दोस्तों स्वाम ड्रोन हर तरीके के एयर डिफेंस सिस्टम और बैलिस्टिक मिसाइल डिफेंस शील्ड के लिए अभी एक बहुत बड़ा चिंता का विषय बना हुआ है, क्योंकि एक एयर डिफेंस सिस्टम या एयर डिफेंस यूनिट के द्वारा शायद 50, 60 या 100 अनमैन एरियल व्हीकलों को मार गिराया जा सकता है, लेकिन अगर ये संख्या 100 से अधिक हुआ तो आप समझ सकते होंगे कि एयर डिफेंस सिस्टम के कार्यरत होने के बावजूद ये किस तरीके से घातकता के साथ पूरा का पूरा एरिया को अपने लपेट में ला सकेगा। और दूसरी तरफ़ अगर समुद्री Aircraft carrier को देखा जाए तो इसके पास जो एयर डिफेंस कैपेबिलिटी होता है वो काफ़ी लिमिटेड होता है। इवन अगर एक वेब या दो वेब को ये झेल भी ले तो तीसरा या फिर चौथा वेब के सामने एक Aircraft carrier इतना आसानी से टिक नहीं पाएगा। दोस्तों स्वाम ड्रोन खाली Aircraft carrier के लिए ही घातक नहीं, बल्कि एक ऐसा उपाय है जो मल्टीपर्पज तरीके से इस्तेमाल हो सकता है। मतलब हर तरीके के डिफेंसिव जोन के अंदर जाके तबाही मचाने का क्षमता रखने वाला एक ऐसा हथियार जो कीमत में भी कम और कैपेबिलिटी में भी काफ़ी अधिक है। दोस्तों, इन तीनों हथियारों के बाद चौथा हथियार है माइक्रोबियल कोरिजन मतलब समुद्र के अंदर रहने वाले माइक्रो ऑर्गेनिज्म के द्वारा जहाज़ के सतह के नीचे जंग लग जाना। दोस्तों, समुद्र में कई तरीके के माइक्रो ऑर्गेनिज्म होता है और जहाज़ जब समुद्र के अंदर से गुजरता है तो इस तरीके के माइक्रो ऑर्गेनिज्म जहाज़ के नीचे वाले हिस्से मतलब हल के निचले सेक्शन में चिपक जाता है। लंबे समय तक ऐसे जहाज़ पानी के अंदर रहने के वजह से माइक्रो ऑर्गेनिज्म के एक के बाद एक लेयर जहाज़ के नीचे जमा होता है, जो एक तरफ़ जहाँ पे जहाज़ के रफ्तार को धीमा करता है तो वहीं पे इसे अगर लंबे समय तक जहाज़ के नीचे से क्लियर नहीं किया जाता है तो जहाज़ के निचले सेक्शन में यह जंग भी लगा सकता है। रिपोर्टों के मुताबिक ऐसे कई बार हो चुका है और इसका इफ़ेक्ट कई तरीके के बड़े जहाजों के ऊपर हो चुका है। फ़िलहाल Aircraft carrier एक महत्वपूर्ण और काफ़ी महँगा हथियार होने की वजह से माइक्रो ऑर्गेनिज्म के खतरे से निपटने के लिए Aircraft carrier को बार बार इंस्पेक्ट किया जाता है और इसके निचले हिस्से को साफ़ भी किया जाता है। पर दोस्तों, इस तरीके के प्रोसेस के वजह से Aircraft carrier कुछ हफ़्ते तक ऑपरेशन से बाहर भी रह सकता है और ऐसा प्रोसेस हर एरिया में करना संभव नहीं है, जिस वजह से Aircraft carrier को अपने ऑपरेशनल जोन से हटके मेंटेनेंस फैसिलिटी तक जाना पड़ता है। पर फ़िलहाल ऐसे मटेरियल और पेंट्स का आविष्कार भी किया जा चुका है जो ऐसे माइक्रोबियल कोरिजन से जहाज़ के निचले हिस्से को बचा सकता है और माना जा रहा है कि आने वाले समय में जिन Aircraft carrier या बड़े जहाजों का निर्माण किया जाएगा, वो इस तरीके के खतरे से फुल प्रूफ रहेगा। दोस्तों, इन चार खतरों के अलावा Aircraft carrier का जो और एक बड़ा खतरा है, वो है hurricane मतलब एक तरीके का समुद्री तूफ़ान। वैसे तो तूफ़ान का डर हर तरीके के जहाज़ को रहता है, लेकिन नेवी के कई जहाज़ ऐसे हैं जो इस तरीके के तूफ़ान को झेल सकता है। खास करके सर्च एंड रेस्क्यू जहाज़ या फिर तूफ़ान में फंसे हुए अन्य जहाजों को बचाने वाला जहाज़। पर एक Aircraft carrier शायद ही एक hurricane के वजह से डूबे, लेकिन इतना क्षतिग्रस्त हो सकता है कि उसके बाद Aircraft carrier के सर्वाइव कर पाना लगभग नामुमकिन बन जाए। फ़िलहाल hurricane नेवी के जहाजों के लिए इतना बड़ा खतरा इसीलिए नहीं है क्योंकि वेदर डिपार्टमेंट के तरफ़ से hurricane के पुख्ता जानकारी हमेशा नेवी और नेवी के जहाजों को दिया जाता है। ऐसे में जहाजों के पास hurricane के आने से पहले ही उस एरिया से निकल जाने का मौका रहता है। इवन अगर किसी क्षेत्र में hurricane का संभावनाएँ है तो कई बार जहाज़ उस क्षेत्र को अवॉइड करके भी चलता है। कुल मिलाकर hurricane एक बड़ा खतरा तो है, लेकिन उसके लिए फ़िलहाल ऐसे बंदोबस्त उठाया जा चुका है जो Aircraft Carrier और अन्य जहाजों को इस तरीके के नुकसान से बचा सके। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो उसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।